Hello friends, तो हम लोग जो है mtg का सीरीज चला रहे थे, तो उसमें जो है हम लोग Class 12th का Ecology से पहले सारा चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए थे, ठीक है। तो उसके बाद कुछ रीजंस के वजह से हम लोग जो है इसको कंटिन्यू कर, नहीं कर पाए थे, तो फिर से हम इस सीरीज़ को कंटिन्यू कर रहे हैं। तो आज हम लोग जो है Ecology का पहला चैप्टर जो है वो स्टार्ट करेंगे। और Ecology में जो पहला चैप्टर है वो है क्या, ये Organisms and Population. कौन सा है? Organisms and Population. तो Ecology का जो Ecology है उसका पहला चैप्टर Organisms and Populations, ये पहला चैप्टर है। इसमें टोटल 125 क्वेश्चन दिया गया है mtg Fingertips में। इसमें से इसको हम लोग क्या करेंगे, तीन वीडियोस में डिवाइड करेंगे, ठीक है। और तीन वीडियोस में आज ये फर्स्ट वीडियो है जिसमें 40 क्वेश्चन करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में 40 क्वेश्चन करेंगे और बाकी बचा हुआ 45 क्वेश्चन जो है अगले वीडियो में करेंगे, ठीक है। तो ये टोटल कितने वीडियो बन जाएंगे इसके, इसके टोटल जो वीडियो बनेगा वो बन जाएगा 3, ठीक है। तो चलो आज का ये लेक्चर चालू करते हैं, आज का ये वीडियो चालू करते हैं और इसमें पहला 40 क्वेश्चन जो है हम लोग सॉल्व करते हैं। तो देखो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन को है refer to the given flow chart. ये गिवन, ये एक फ्लो चार्ट दिया गया है, इसमें से हमको आइडेंटिफाई करना है, identify X and select the correct option. देखो सबसे पहले इंडिविजुअल जो होगा, एक स्पीसीज़ को, एक स्पीसीज़ के इंडिविजुअल्स को मिला के जो है पॉपुलेशन बनता है, ठीक है। और फिर पॉपुलेशंस को मिला के क्या बनता है, कम्युनिटी बनता है। क्या बनता है, कम्युनिटी बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे कम्युनिटीज़ कहाँ हो जाएगा, ए में हो जाएगा, यानी कि 1 का आंसर ए होगा, सिंपल है, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे क्या है, basic unit of ecological hierarchy is, मतलब हमसे बोला गया है कि बेसिक यूनिट, कोई भी इकोलॉजिकल हायरार्की का बेसिक यूनिट क्या होगा। तो देखो बेसिक यूनिट किसी भी इकोलॉजिकल हायरार्की कहाँ से स्टार्ट होगा, इंडिविजुअल से स्टार्ट होगा, क्योंकि Ecology जो होगा जब स्पीसीज का सिंगल इंडिविजुअल मिलेगा और वो मिला के पॉपुलेशन बनता है, तो ऐसे करके आगे जो है हायरार्की बनता है। तो सबसे बेसिक यूनिट क्या हो गया, इंडिविजुअल हो गया। तो सिंपल क्या हो जाएगा इसका आंसर, डी, इंडिविजुअल, ठीक है। उसके बाद देखो several plant and animal species present together at a place constitute a, मतलब हमें बोला गया है कि सेवरल प्लांट और एनिमल स्पीसीज है, ठीक है, जो कि एक प्रेजेंट है एट अ प्लेस, किसी एक प्लेस पे प्रेजेंट है, तो ये क्या बनाएगा। तो देखो सबसे पहले एक, अगर एक प्लांट है उसका एक स्पेसीज जो होगा वो मिलेगा तो क्या इंडिविजुअल होगा, ठीक है। फिर ये इंडिविजुअल मिला के क्या बनाएगा, पॉपुलेशन बनाएगा। क्या बनाएगा, पॉपुलेशन बनाएगा, ठीक है। तो ये जो प्लांट है, ये प्लांट का कुछ पॉपुलेशन बना, एनिमल का कुछ स्पेसीज का पॉपुलेशन बना, और ये कुछ पॉपुलेशंस को मिला के क्या बन जाएगा, कंस्टिट्यूट अ कम्युनिटी बन जाएगा। क्या बन जाएगा, कम्युनिटी बन जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया, तो आसान है, इसका आंसर क्या हो गया, डी हो गया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं हमारे 4 नंबर क्वेश्चन पे। 4 नंबर क्वेश्चन यहाँ क्या बोल रहा है, the branch of science which studies the interaction among organisms and between organisms and physical environment is called as. मतलब हमें बोला गया है साइंस का वह ब्रांच जो कि स्टडी करता है इंट्रैक्शन अमंग ऑर्गेनिज्म, यानी कि ऑर्गेनिजम्स के बीच का इंट्रैक्शन स्टडी कर रहा हो, या फिर organism and between organism and physical environment, organism और फिजिकल इन्वायरमेंट के बीच में। तो ये सिर्फ साइंस का वही ब्रांच है जो जिसको हम लोग जिसका हम लोग क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, यानी कि ये जो है हमारा Ecology है। क्या है? Ecology, ठीक है। तो फोर का आंसर क्या हो जाएगा? फोर का आंसर हमारा बी Ecology हो जाएगा, ठीक है। सिंपल है। Ecology में हम लोग क्या स्टडी करते हैं? स्टडी करते हैं interaction between organism among organisms and between organism and physical environment, simple चीज़ है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, read the given statement select the correct option. दो स्टेटमेंट दिया गया है यहाँ पे, स्टेटमेंट वन एंड स्टेटमेंट टू। इन दोनों स्टेटमेंट को हमको पढ़ना है और इन दोनों स्टेटमेंट से देखना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा, ठीक है। देखो, study of a single individual और a population in relation to environment is called autecology, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही है। जब एक सिंगल इंडिविजुअल को स्टडी करेंगे या फिर और a population relation with in और पॉपुलेशन और इन्वायरमेंट के बीच का रिलेशन स्टडी करेंगे तो इसको हम लोग बोलते हैं ऑटी ऑट Ecology. क्या बोलते हैं? ऑट Ecology, ठीक है। Study of group of individual, यहाँ पे क्या आ रहा है? ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल और a community in relation to environment is known as synecology. ये भी क्या है? करेक्ट है। जब एक सिंगल इंडिविजुअल या फिर पॉपुलेशन का इन्वायरमेंट के साथ देखेंगे, स्टडी करेंगे, तो उसको हम लोग ऑटिकोलॉजी बोलते हैं, सिंपल है। फिर ग्रुप का स्टडी, ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल यानी कि मतलब कि क्या हो गया, इंडिविजुअल्स है उसके ग्रुप को स्टडी करेंगे या फिर कम्युनिटी और उसके इन्वायरमेंट के रिलेशन को स्टडी करेंगे, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? सीन Ecology बोलते हैं। तो दो सिंपल डेफिनेशन जो है वो आपको याद रखना है। ऐसे स्टेटमेंट में भी पूछा जा सकता है और बिना स्टेटमेंट का भी सीन Ecology किसके बीच का रिलेशन है और टेकोलॉजी किसके बीच का रिलेशन है, तो ये सिंपल चीज़ पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो ये दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, यानी कि both statement one and two are correct, यानी कि फाइव का आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है, read the read the given statement select the correct option. दो स्टेटमेंट यहाँ पे भी दिया गया है और इन दोनों स्टेटमेंट को पढ़ के हमको करेक्ट ऑप्शन जो है वो सेलेक्ट करना है, ठीक है। Cow in India, kangaroo in Australia, both herbivores are ecological ecologically equivalents, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद देखो, उसके बाद क्या है, आ, दूसरा स्टेटमेंट क्या है, the organism having similar niche different geographical regions is known as ecological equivalents. बिल्कुल सही है। देखो क्या है, काउ जो है इंडिया में है, ठीक है, कंगारू इन ऑस्ट्रेलिया में है, दोनों हर्बीवोर्स होता है, ठीक है, दोनों हर्बीवोर्स है, दोनों का हर्बीवोर्स है तो दोनों का नाइके नाइ, नाइकी क्या है, सेम है, तो इस कंडीशन में इसको हम लोग बोलते हैं इकोलॉजिकल इक्विवेलेंस, ठीक है। तो यही यहाँ पे बोला गया है, जब ऑर्गेनिज्म का सिमिलर नाइकी होगा तो उसमें हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं जब डिफरेंट जियोग्राफिकल एरियाज का रहेगा तो इको इकोलॉजिकल इक्विवेलेंट्स कहेंगे। तो इसका सिक्स आंसर क्या हो जाएगा, both statement one and two are correct, ठीक है। तो ये चीज़ होगी, सिंपल चीज़ें हैं। उसके बाद हमारा नेक्स्ट जो है टॉपिक का क्वेश्चन आ रहा है वो है ऑर्गेनिजम्स एंड इट्स इन्वायरमेंट। देखो सबसे पहले नीके ओवरलैप्स इंडिकेट्स, मतलब हमें बोला जा रहा है कि जो नीके ओवरलैप्स है ये किस चीज़ को इंडिकेट करता है। ये इंडिकेट करता है वन और मोर रिसोर्सेज को दो स्पेसीज के बीच में जो शेयरिंग होता है उसी चीज़ को जो है इंडिकेट करता है। मान लो कोई एक रिसोर्स है, एक या एक से ज़्यादा कोई भी रिसोर्स है, कोई भी रिसोर्स है, उसको एक, उसको दो स्पेसीज आपस में शेयर कर रहा हो, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, नीके ओवरलैपिंग, ठीक है। तो ये हो गया। तो यहाँ पे कहा है sharing of one or more resources between two species, एक या एक से ज़्यादा कोई भी रिसोर्स होगा उसको दो स्पेसीज क्या करेगा, शेयर करेगा, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, नीके ओवरलैपिंग, ठीक है। तो ये आंसर हो गया सेवन का डी, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। उसके बाद देखो क्या है, seasonal variations on earth occur due to its. Seasonal variation जो होता है वो अर्थ पे किस कारण होता है। देखो सीजनल वेरिएशन होने का दो रीजन है। सबसे पहले तो हमारा जो अर्थ है वो टिल्टेड एक्सिस है, इसका स्ट्रेट एक्स, इसका स्ट्रेट एक्सिस तो नहीं है, ये टिल्टेड है, ठीक है। तो पहला रीजन तो ये हो गया सीजनल वेरिएशन का। दूसरा रीजन होता है सन के अराउंड रिवॉल्यूशन। क्या होता है, सन के, सन के अराउंड जो रिवॉल्व करता है उसके कारण क्या होता है, सीजनल वेरिएशन आता है, ठीक है। तो दो रीजन हो गए। एक चीज़ और है रोटेशन। रोटेशन के कारण सीजन वेरिएशन नहीं आता, रोटेशन के कारण क्या आता है, डे और नाइट आता है। तो ये हो गया। इसमें क्या क्या हो जाएगा, टिल्टेड एक्सिस के कारण और revolution of, revolution around sun हो जाएगा, यानी कि एट का आंसर क्या आ जाएगा, D, both A and C, ठीक है। उसके बाद देखो question number nine, in the given figure identify the temperate forest and coniferous forest respectively from the markings A and F on the curve. हमको क्या क्या बताना है, ये जो है मार्किंग दिया गया है डिफरेंट नाइके का, इसमें हमको बताना है कि टेम्परेट फॉरेस्ट और कोनीफेरस फॉरेस्ट कौन कौन सा है, ठीक है। देखो हम लोग सारा मार्किंग हम लोग देख लेते हैं, उसके बाद आराम से पता चल जाएगा। ये जो ए है ये क्या है, ये डेजर्ट है, ये डेजर्ट है। बी वाला जो है वो क्या है, ये हमारा ग्रास लैंड है, क्या है, ग्रास लैंड, ठीक है। फिर सी कहाँ दिया गया है, सी यहाँ दिया गया, ये क्या है, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट, क्या है, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है, ठीक है। सिंपल डी में, डी कहाँ है, डी यहाँ पे है, ये क्या दिया गया है, तो डी जो है वो है टेम्परेट फॉरेस्ट, क्या है, टेम्परेट फॉरेस्ट, ठीक है। फिर ई है, ई जो है वो हमारा है कोनीफेरस फॉरेस्ट, कोनीफेरस फॉरेस्ट। और एफ जो है वो है हमारा Arctic, Arctic and alpine tundra, अल्पाइन टुंड्रा, ठीक है, ये है आर्कटिक एंड अल्पाइन टुंड्रा। तो देखो हमसे यहाँ पे क्या क्या पूछा गया है, टेम्परेट फॉरेस्ट और कोनीफेरस फॉरेस्ट। टेम्परेट फॉरेस्ट कौन सा है, डी वाला है, और कोनीफेरस फॉरेस्ट कौन सा है, ई वाला है। तो ये कौन कौन सा हो गया, डी एंड ई हो जाएगा। तो आंसर सिंपली इसका क्या हो जाएगा, नाइन का सी हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। यहाँ देखो, different biomes are form due to annual variation in dash over the earth surface. मतलब जो डिफरेंट बायोम्स फॉर्म हो रहा है हमारे अर्थ पे, वो किस चीज़ के एनुअल वेरिएशन के कारण होता है। तो देखो सबसे पहले हम लोग बात करें तो जितना भी बायोम्स बनता है वो हमारे अर्थ के बहुत सारे वेरिएशन पे डिपेंड करता है। सबसे पहला चीज़ इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है, वो है हमारा टेम्परेचर। यानी कि जैसा टेम्परेचर वेरिएशन होगा उसके अकॉर्डिंग बायोम्स बनता है। जैसे हम लोग क्या देखें, यहाँ पे टेम्परेट फॉरेस्ट है, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट, उसका क्या है न, ये सब क्या है, एक तरह से बायोम्स है, ठीक है। तो जब बायोम्स वेरी कर रहा है तो देखो यहाँ पे क्या है, डेजर्ट्स में कुछ ज़्यादा ही टेम्परेचर होता है, ग्रासलैंड में कम टेम्परेचर होता है, टेम्परेचर फॉरेस्ट में कुछ throughout the year similar temperature रहता है। तो ये टेम्परेचर के पहला क्या हो गया, टेम्परेचर के वेरिएशन के कारण तो होता है। जब एनुअल टेम्परेचर वेरी करेगा तो वो होगा। फिर दूसरा जो होता है वो प्रेसिपिटेशन के कारण होता है। किसके कारण होता है, अर्थ पे कितना प्रेसिपिटेशन हो रहा है, कितना बारिश हो रहा है, कितना बर्फ स्नोफॉल हो रहा है, इस चीज़ पे डिपेंड करता है, ठीक है। फिर तीसरा क्या होता है कि कितना सोलर रेडिएशन अर्थ पे आ रहा है। जितना ज़्यादा सोलर रेडिएशन आएगा उस हिसाब से क्या करेगा, हमारा एनुअल वेरिएशन होगा। तो ये तीन चीज़ों पे क्या होता है, एनुअल वेरिएशन जो है अर्थ के सरफेस पे डिपेंड कर वेरी करता है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑल ऑफ दिस, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। उसके बाद देखो question number eleven, deserts, rain forest, tundra etcetera are examples of. ये सारे किसके एग्जाम्पल है, ये सारे आपके बायोम्स के एग्जाम्पल हैं। किसके एग्जाम्पल हैं, बायोम्स के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इलेवन का बी हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twelve, characteristics of a terrestrial biome are strongly influenced by its. मतलब हमें बोला गया है कि आ, कोई भी टेरेस्ट्रियल बायोम का वो स्ट्रांगली किस चीज़ से, उसके किस चीज़ से इन्फ्लुएंस्ड होगा। तो सबसे पहले देखो ये जो सबसे जो हमारा टेरेस्ट्रियल बायोम है, जैसे डेजर्ट हो गया, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट हो गया, ये सब क्या है, टेरेस्ट्रियल बायोम है, ठीक है। तो टेरेस्ट्रियल बायोम किस चीज़ से इन्फ्लुएंस्ड होगा, तो देखो वहाँ पे क्या क्लाइमेट है, सबसे पहले तो यही डिपेंड करेगा ना कि वहाँ का क्लाइमेट कैसा है, उस चीज़ पे उसका बायोम जो होगा वेरी करेगा, तो क्लाइमेट पे डिपेंड करेगा। फिर वहाँ पे कैसा फ्लोरा है, फिर और वहाँ पे कैसा फौना है, तो इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि उस जहाँ पे ये बायोम है वहाँ पे कैसा क्लाइमेट है, कैसा फ्लोरा है, कैसा फौना है, इस चीज़ पे डिपेंड करता है, इससे इस चीज़ से स्ट्रांगली इन्फ्लुएंस्ड होता है, ठीक है। कैरेक्टरिस्टिक जो होगा स्ट्रांगली इन्फ्लुएंस्ड होगा, तो ये तीनों से होगा, यानी कि ट्वेल्व का आंसर क्या आ जाएगा, डी ऑल ऑफ दिस, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन यहाँ है, dash occurs in equatorial region where where rainfall and warmth are abundant while dash biome lacks rain. मतलब हमें बोला गया है कि कौन से कौन सा इक्वेटोरियल रीजन है जहाँ पे रेनफॉल और वार्मथ एबंडेंट होता है, लेकिन कौन से बायोम में रेन जो होता है वो एब्सेंट होता है। तो देखो सबसे पहले ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में जो होता है वो रेनफॉल बहुत ही ज़्यादा, रेनफॉल और वार्मथ जो होता है बहुत ज़्यादा एबंडेंट होता है। तो पहला में तो हो जाएगा ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, क्या हो जाएगा, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, ठीक है। देखो जहाँ रेनफॉल ज़्यादा होगा तो रेन फॉरेस्ट है वो तो ऐसे ही हो जाएगा कंफर्म। फिर जहाँ पे रेन नहीं होगा, जहाँ पे रेन नहीं होगा वहाँ कहाँ हो, नहीं होता है, डेजर्ट में, सिंपल चीज़ है, डेजर्ट में जो होता है रे, रेन नहीं होता है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। तो tropical rain forest and desert, तो थर्टीन का आंसर कौन सा हो गया, बी हो गया, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, देखो यहाँ है, if A B C D G P Q R S respect represent different species then which of the following figure symbolize biomes. तो हमको बताना है कि इनमें से कौन सा फिगर जो है बायोम को सिंबलाइज कर रहा है, किस चीज़ को, बायोम को सिंबलाइज कर रहा है, ठीक है। तो देखो ये सब क्या है, ये सब डिफरेंट स्पीसीज है। तो डिफरेंट स्पीसीज मिलके क्या बनाएगा, डिफरेंट स्पीसीज मिलके सबसे पह, ये पहले तो ये इंडिविजुअल है सारा, इंडिविजुअल मिलके क्या बनाएगा, पॉपुलेशन बनाया। फिर ये सारा और जो पॉपुलेशन है वो आपस में मिलके क्या बनाएगा, कम्युनिटी बनाएगा, और यही डिफरेंट कम्युनिटी इंट्रैक्शन करके क्या बना देगा, बायोम बना देगा। तो ये फोर्टीन का आंसर क्या हो जाएगा, सी, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। ये सिंपल क्या है, सारा एक स्पीसीज का है, पॉपुलेशन हो गया, इसमें दो स्पीसीज तीन, तीन स्पीसीज है, तो ये क्या हो गया, कम्युनिटी हो गया। और फिर इसमें बहुत सारा कम्युनि-, ये भी कम्युनिटी है, ये भी कम्युनिटी है, ये भी अलग एक कम्युनिटी है, ये तीनों कम्युनिटी आपस में मिलके क्या बनाया, एक सिस्टम बनाया, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, बायोम बोलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इंडिविजुअल आता है, इंडिविजुअल के बाद इंट्रैक्शन, इंडिविजुअल का अट्रैक्शन सेम स्पीसीज के इंट्रैक्शन से पॉपुलेशन बनेगा, पॉपुलेशन के इंट्रैक्शन से कम्युनिटी बनेगा, और डिफरेंट कम्युनिटी के इंट्रैक्शन से क्या बनता है, बायोम बनता है, ठीक है। तो ये चीज़ सिंपल है, ये चीज़ हो गया, ठीक। उसके बाद आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। यहाँ क्या है, the key elements that determine differences in environmental condition of different habitats include. मतलब हमें बोला गया है कौन सा की एलिमेंट है जो कि डिटरमाइन करता है डिफरेंसेज इन इन्वायरमेंटल कंडीशन ये of different habitat. Different habitats का डिफरेंट इन्वायरमेंटल कंडीशन जो है वो कौन से की एलिमेंट्स के द्वारा डिटरमाइन किया जाता है। तो उसमें देखो सबसे पहले एबायोटिक और बायोटिक कंडीशन आता है, जिसमें एबायोटिक कंडीशन कौन कौन सा आ जाता है, मोस्ट एबंडेंट टेम्परेचर हो जाता है, वाटर हो जाता है, लाइट हो जाता है, सॉइल हो जाता है, चार हो जाता है। तो देखो यहाँ पे क्या क्या दिया हुआ है, टेम्परेचर दिया हुआ है, लाइट दिया हुआ है, सॉइल दिया, तीन दिया हुआ है, यानी कि ये तीनों हो जाएगा, यानी कि फिफ्टीन का आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑल ऑफ दिस, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, which of the following is not a part of organisms physical environment. मतलब हमें बोला गया है इनमें से कौन सा और जो है वो ऑर्गेनिज्म का फिजिकल इन्वायरमेंट का पार्ट नहीं है। देखो फिजिकल इन्वायरमेंट क्या हो गया, फिजिकल इन्वायरमेंट वो होता है जो इन, किसी भी इंडिविजुअल के या फिर किसी भी ऑर्गेनिज्म के इन्वायरमेंट का फिजिकल कंडीशन बताए, जैसे टेम्परेचर हो गया, लाइट हो गया, ह्यूमिडिटी हो गया, वाटर हो गया, सॉइल हो गया, ये सब क्या है, फिजिकल है, मतलब इन्वायरमेंट फिजिकल इन्वायरमेंट है। लेकिन जैसे उसका अदर ऑर्गेनिज्म, वो उसका फिजिकल और इन्वायरमेंट नहीं है, वो अदर ऑर्गेनिज्म हो जाता है। तो सिक्सटीन का आंसर क्या हो जाएगा, सी अदर ऑर्गेनिज्म, जो कि फिजिकल इन्वायरमेंट नहीं होता है किसी भी अ, तुम्हारा ऑर्गेनिज्म का, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब हमारा आ जाता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। देखो which of the following statements are is incorrect, मतलब हमको बताना है इन सब स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है। तो देखो सबसे पहला स्टेटमेंट हम लोग यहाँ पे रीड करते हैं, average temperature decreases progressively from plains to the mountain tops. ये बिल्कुल सही है, क्योंकि जैसे जैसे हम माउंटेन पे जाएंगे, यानी कि हमारा प्लेन से माउंटेन्स की ओर जाएंगे, यानी कि एल्टीट्यूड बढ़ रहा है, तो एल्टीट्यूड बढ़ने पे क्या होता है, टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज होता है। तो decrease progressively from plains to mountain tops, ठीक है। तो ये ये चीज़ हो गया। फिर average temperature decreases progressively from the equator towards pole, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। अर्थ में आ, क्या होगा, दोनों साइड पोल होता है, एक साइड नॉर्थ एक साइड साउथ पोल, और बीच में क्या होता है, इक्वेटर होता है। तो इक्वेटर से जैसे जैसे दूर जाते हैं वैसे वैसे टेम्परेचर क्या होता है, डिक्रीज होता है। तो ये भी स्टेटमेंट क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखो temperature affects the kinetics of enzymes and through through it is it the basal metabolism of the organism. ये क्या बोल रहा है कि टेम्परेचर जो होता है काइनेटिक्स ऑफ एंजाइम्स को अफेक्ट करता है, बिल्कुल सही है। हमारा एंजाइम जो होगा वो उसका वर्किंग जो होता है एक ऑप्टिमम टेम्परेचर पे होता है, अगर ऑप्टिमम टेम्परेचर नहीं होगा तो उसका काइनेटिक्स चेंज हो जाएगा और ये हमारा बेसल मेटाबॉलिक जो होता है मेटाबॉलिज्म होता है उसको भी अफेक्ट करता है। तो ये भी स्टेटमेंट क्या है, बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि इनमें से कोई भी स्टेटमेंट इनकरेक्ट नहीं है, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी नन ऑफ दिस, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब आते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर एटीन में। देखो क्वेश्चन नंबर एटीन में यहाँ पे क्या है, mango trees do not and can not grow in temperate regions, ठीक है। The most involvement in environmental factor is responsible for its. देखो मैंगो ट्री जो है वो टेम्परेट रीजन्स में नहीं ग्रो कर सकता है। इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्वायरमेंटल फैक्टर है वो है टेम्परेचर। क्या है? टेम्परेचर। देखो क्योंकि टेम्परेचर वेरिएशन के कारण ये जो होता है टेम्परेट रीजन में ये ग्रो नहीं कर पाता है। तो क्योंकि जब भी देखोगे, जब भी स्टडी करेंगे हम लोग Ecology स्टडी करते हैं तो उसमें most important abiotic character, abiotic factor होता है किसी भी ऑर्गेनिज्म का फिजिकल इन्वायरमेंट का, जिस चीज़ पे फिजिकल इन्वायरमेंट डिपेंड करता है वो होता है टेम्परेचर। टेम्परेचर सबसे ज़्यादा किसी भी ऑर्गेनिज्म के ऑर्गेनिज्म को अफेक्ट करता है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, इसका 18 का आंसर क्या हो जाएगा, बी टेम्परेचर। देखो सॉइल भी अफेक्ट करता है, वाटर भी अफेक्ट करता है, लाइट भी अफेक्ट करता है, लेकिन टेम्परेचर जो है वो मोस्ट अफेक्ट करता है। और जो हमारा टेम्परेट रीजन है और ये टेम्परेचर और ट्रॉपिकल रीजन है, इन सब में क्या मेन फैक्टर क्या चेंज हो रहा है, टेम्परेचर ही चेंज हो रहा है। तो इसका क्या हो जाएगा, 18 का बी टेम्परेचर, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। यहाँ क्या है, temperature is considered as the most ecologically relevant environmental factor because it affects dash of organism. मतलब हमें बोला जा रहा है टेम्परेचर जो है वो कंसीडर किया जाता है most ecologically relevant environmental factor क्योंकि ये किस चीज़ को अफेक्ट करता है, ठीक है। तो देखो ये जो हमारा ये जो हमारा ये क्या है टेम्परेचर, ये ऑर्गेनिज्म के फिजियोलॉजी फिजियोलॉजी को अफेक्ट करता है, मॉर्फोलॉजी को अफेक्ट करता है और हमारा जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन को भी अफेक्ट करता है, तीनों को डिफेक्ट करता अफेक्ट करता है। यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑल ऑफ दिस, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 में। देखो क्वेश्चन नंबर 20 में क्या है, study the following statements and select the correct one. यानी कि इन सारे स्टेटमेंट को स्टडी करना है और हमको इन सारे स्टेटमेंट में से सही ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो देखो सही सबसे पहला स्टेटमेंट पढ़ते हैं, organism capable to tolerate a wide range of temperature is called stenothermal organism. नहीं, देखो जो जो organism wide range of temperature को टॉलरेट कर सकता है उसको हम लोग बोलते हैं यूरीथर्मल ऑर्गेनिज्म। क्या बोलते हैं, यूरीथर्मल ऑर्गेनिज्म, यूरीथर्मल ऑर्गेनिज्म, ठीक है। तो ये तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया। हमको कौन सा बताना है, करेक्ट वन बताना है। Thermal tolerance of different species determine their geographical distribution to a large extent, बिल्कुल सही है। तो किसी भी ऑर्गेनिज्म के पास कितना थर्मल टॉलरेंस है वो डिटरमाइन करेगा कि उसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या, कौन सा जियोग्राफिकल एरिया में ज़्यादा होगा, कहाँ उसका जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से होगा। तो ये स्टेटमेंट क्या है, बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following option is correct. मतलब इन सारे ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन जो है वो करेक्ट है वो हमको बताना है। स्टेनोथर्मल ऑर्गेनिज्म, यूरीथर्मल ऑर्गेनिज्म, क्या क्या है, स्टेनोथर्मल ऑर्गेनिज्म है और यूरीथर्मल ऑर्गेनिज्म है। देखो फ्रॉग तो स्टेनोथर्मल है बट लिजार्ड यूनिथर यूरीथर्मल नहीं है, ठीक है। फ्रॉग स्टेनोथर्मल तो है ही, और मैन जो है वो मैन जो है वो यूरी, इसमें हमको क्या बताना है, करेक्ट बताना है। तो देखो मैन जो होता है एक यूरीथर्मल होता है, क्या होता है, यूरिथर्मल होता है। तो इसका 21 का आंसर क्या हो जाएगा, बी, ये चीज़ होगा, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, water is the second most important factor influencing the life of organism because. देखो वाटर को हम लोग क्या बोलते हैं, सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है जो कि इन्फ्लुएंस करता है किसी के भी लाइफ को, वो क्यों होता है? तो उसका पहला रीज़न है कि जो हमारा और किसी भी ऑर्गेनिज्म का मेजर बॉडी पार्ट जो होता है वो बना होता है किस चीज़ से, वाटर से, तो इसलिए ये क्या होता है, अफेक्ट करता है। फिर जो हमारा अर्थ पे जो लाइफ था, ये नहीं, जो प्रोडक्टिविटी है किसी भी प्लांट का वो किस चीज़ पे डिपेंड करेगा कि वहाँ पे कितना वाटर का अवेलेबिलिटी है, तो इस कारण वो भी अफेक्ट करता है, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, बोथ ए एंड बी, यानी कि डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। Organism that can tolerate a wide range of salt concentration is termed as, मतलब हमें बोला जा रहा है कि जब wide range of salt concentration को टॉलरेट करेगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो जो वाइड रेंज को टॉलरेट करता है उस उस एनिमल्स को हम लोग बोलते हैं यूरी हेलाइन। क्या बोलते हैं, यूरी हेलाइन। जब वो नैरो रेंज को जब सॉल्ट कंसंट्रेशन को क्या करेगा, टॉलरेट करेगा, तो उसको हम लोग बोलेंगे स्टेनोहेलाइन। क्या बोलेंगे, स्टेनोहेलाइन, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24। देखो यहाँ क्या है, a fresh water organism can not survive in a water body that has a greater than its normal habitat. मतलब हमें बोला जा रहा है कि एक फ्रेश वाटर ऑर्गेनिज्म है वो वैसे वाटर में नहीं सर्वाइव कर पाएगा जहाँ क्या ज़्यादा होता है। तो देखो जो फ्रेश वाटर है उसका सैलिनिटी यानी कि सॉल्ट का कंसंट्रेशन जो होता है वो कम होता है देन द मरीन वाटर. क्या होता है, सॉल्ट का जो कंसंट्रेशन होता है वो मरीन वाटर से कम होता है, इसलिए अगर हम लोग उसको ऐसे हैबिटेट में डाल दें जहाँ पे कि सॉल्ट का कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा तो फ्रेश वाटर ऑर्गेनिज्म जो होगा वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा। इसलिए यहाँ पे क्या होगा, greater than greater salt concentration than its original habitat, तो वहाँ पे ऑर्गेनिज्म क्या हो जाएगा, कैन नॉट सर्वाइव, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो यहाँ पे क्या हो गया, सॉल्ट कंसंट्रेशन, यानी कि 24 का आंसर क्या आ जाएगा, सी सॉल्ट कंसंट्रेशन, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 में। यहाँ क्या है, water plays vital role in living organism because. हमें बोला जा रहा है कि वाइटल जो वाटर जो है एक वाइटल रोल प्ले करता है किसी भी ऑर्गेनिज्म में, लिविंग ऑर्गेनिज्म में। तो ये क्यों? क्योंकि देखो ninety percent of the protoplasm यानी कि हमारा बॉडी जो बना हुआ है वो मैक्सिमम अमाउंट ऑफ वाटर से बना हुआ है। अगर हम एक सेल की बात करें तो उसका प्रो नाइन्टी परसेंट प्रोटोप्लाज्म जो बना होता है वाटर से बना होता है, ठीक है। फिर कोई भी न्यूट्रिएंट्स को ट्रांसलोकेट करने के लिए बॉडी में जो होता है वो with the help of water होता है। वाटर लॉस जो होता है वो स्वेटिंग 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 के द्वारा हमारा क्या होता है, वाटर लॉस होता है, जिसके कारण टेम्परेचर मेंटेन होता है हमारा बॉडी का। तो ये हो गया, यानी कि इसमें तीनों हो जाएगा, यानी कि ट्वेंटी फाइव का आंसर क्या हो जाएगा हमारा, डी, ऑल ऑफ दिस, ठीक है। तो ये चीज़ है। उसके बाद हमारा क्या है क्वेश्चन नंबर 26, ये क्या है, a place has very scanty rainfall. मतलब ये बोला गया है एक ऐसा प्लेस है जहाँ पे कि बहुत ही कम रेनफॉल हो रहा है, ठीक है। The dominant plants there may be, मतलब हमें बोला जा रहा है कि वहाँ का डोमिनेंट प्लांट्स कौन कौन सा होगा।
तो देखो वहाँ पे कौन-कौन सा प्लांट्स होता है जहाँ पे स्कैंटी रेनफॉल होगा, वहाँ पे सबसे पहले तो ओपुंसिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ओपुंसिया हो जाएगा। ओपुंसिया जो होता है वो कम वाटर में भी, यानी कि बेसिकली वैसा, वैसा प्लांट जो कि जीरोफाइट्स होगा। कौन सा होगा? जीरोफाइट्स। जीरोफाइट्स कौन कौन सा होता है? ओपुंसिया होता है, एस्पेरेगस होगा, हो जाता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा। तो 26 का आंसर क्या हो जाएगा? D, both A and C, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। यहाँ क्या है? Many fresh water organism can not live in long, live for long in sea water because the water, because the surrounding water will be dash to body cell and dash may occur. देखो क्या होता है यहाँ पे कि हमारे जो फ्रेश वाटर, फ्रेश वाटर जो ऑर्गेनिज्म होता है उसको चाहिए कम सैलिनिटी वाला वाटर, यानी कि वहाँ पे सॉल्ट का कंसंट्रेशन कम होना चाहिए। लेकिन अगर उसी ऑर्गेनिज्म को हम लोग कहाँ रख देंगे, सी वाटर में, जहाँ पे क्या होता है कि सॉल्ट का कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। जब सॉल्ट का कंसंट्रेशन ज़्यादा हो गया तो सराउंडिंग वाटर उस ऑर्गेनिज्म के लिए हाइपरटोनिक सॉल्यूशन के तरह काम करेगा। किसके तरह? हाइपरटोनिक के तरह, ठीक है, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन की तरह काम करेगा। और ये हाइपरटोनिक इन्वायरमेंट होने के कारण ये बॉडी के सेल्स का एक्सोऑस्मोसिस करा देगा, एक्सऑस्मोसिस करा देगा, यानी कि उसके शरीर से जितना वाटर है वो कहाँ निकलने लगेगा, इन्वायरमेंट में, सराउंडिंग में निकलने लगेगा। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सऑस्मोसिस बोलते हैं, यानी कि शरीर से बाहर निकलने लगेगा वाटर। तो ये हो जाएगा हाइपरटोनिक एंड एक्सऑस्मोसिस, ठीक है। यानी कि 27 का आंसर क्या आ जाएगा, ए, हाइपरटोनिक एंड एक्सऑस्मोसिस, ठीक है। तो ये हो गया एक्सऑस्मोसिस, ये हो गया। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 28। देखो, 3 water bodies were tested for salinity of water, ठीक है। 3 वाटर बॉडीज को क्या किया गया, टेस्ट किया गया फॉर सैलिनिटीज ऑफ वाटर, ठीक है। तो water body X, water body X showed salt concentration 3 parts per thousand, ठीक है, 3 शो कर रहा है। वाई जो है 35 एंड जेड शो कर रहा है 110। तो select the correct option regarding this, मतलब इसके रिगार्डिंग हमको करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है कि एक्स वाला क्या है, वाई वाला क्या है और जेड वाला क्या है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले जिस, जिस वाटर का सॉल्ट कंसंट्रेशन 5 से कम हो, लेसर देन 5 हो, यानी कि lesser than 5 parts per thousand हो, तो वो जो होता है इनलैंड वाटर्स होता है। क्या होता है, इनलैंड वाटर्स, ठीक है, ये चीज़ हो गया। फिर जिसका सैलिनिटी 30 से लेके 35 होगा वो वाटर जो होता है सी का होता है। किसका होता है? सी का होता है, ठीक है। उसके बाद जिसका सैलिनिटी 100 से ज़्यादा हो, क्या हो, 100 से ज़्यादा हो, ये क्या हम बोले थे, 5 से कम बोले थे, ठीक है, ये हो गया 5 से कम होना चाहिए। जब 100 से ज़्यादा हो तो इस कंडीशन को हम लोग क्या बोलते हैं, लगून्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, लगून्स बोलते हैं। तो देखो एक्स में क्या है, 3 है, तो यानी कि ये किसमें आ जाएगा, इनलैंड वाटर्स में आ जाएगा, यानी कि एक्स जो हो जाएगा इनलैंड वाटर हो जाएगा। फिर वाई क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, वाई सी हो जाएगा, ठीक है। और जेड जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, लगून हो जाएगा। तो देखो सबसे पहले एक्स लगून नहीं, वाई जो हो जाएगा सी हो जाएगा, यानी कि 28 का आंसर बी हो जाएगा। और यहाँ पे जेड क्या दिया है, इनलैंड वाटर, तो ये उल्टा दे दिया, तो ये हो गया, ठीक है, ये चीज़ है। अब आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 में। तो देखो क्वेश्चन नंबर 29 में यहाँ क्या है, given figure represent the different zones of a lake for of a pond. ये डिफरेंट जोन्स दिया गया है कि, किसी भी एक लेक का, और इसमें से हमको आइडेंटिफाई करना है, identify the labelled parts X Y Z and select the correct statement regarding them. और इन सब के बारे में हमको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। सबसे पहले देखो एक्स, ये यहाँ पे क्या होता है, डायरेक्ट सनलाइट पड़ता है, इसको हम लोग बोलते हैं लिटोरल जोन। क्या बोलते हैं, लिटोरल जोन बोलते हैं, ठीक है। और ये जो लिटोरल जोन होता है इसको हम लोग बोलते हैं सैलो कोस्टल जोन। क्या बोलते हैं, सैलो कोस्टल जोन। इसमें क्या होता है कि सैलो वाटर प्रेजेंट होता है, लेकिन यहाँ पे वाटर, यहाँ पे जो लाइट होगा इसके सरफेस पे पहुँचेगा। क्या होगा, इसके सरफेस पे पहुँचेगा, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। उसके बाद हमारा वाई वाला जोन है, वाई जो है ये इसको हम लोग बोलते हैं फोटिक जोन। क्या बोलते हैं, फोटिक जोन, फोटिक जोन, ठीक है। फोटिक जोन में क्या होता है, फोटिक जोन को हम लोग इसको लिम्नेटिक जोन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, लिम्नेटिक जोन भी बोलते हैं, ठीक है। लिम्नेटिक जोन जो होता है ओपन वाटर होता है, और इसका, इसका जो होता है यहाँ मतलब ये डेप्थ ऑफ किसी भी वाटर का ऐसा डेप्थ होता है जहाँ तक कि लाइट पहुँच सके, ठीक है। तो ये हो गया, इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, इसको हम लोग लिम्नेटिक जोन भी बोलते हैं, ठीक है। फिर जो लास्ट जेड वाला जोन जो है उसको हम लोग बोलते हैं प्रोफंडल जोन। क्या बोलते हैं, प्रोफंडल जोन बोलते हैं, ठीक है। प्रोफंडल जोन जो होता है ये डीप वाटर जोन होता है, यहाँ पे लाइट कभी भी पेनिट्रेट नहीं कर पाता। तो देखो सबसे पहले X constitute the shallow water banks and is called as littoral zone. इसको हम लोग लिटोरल जोन बोलते हैं, बिल्कुल सही है, और इसमें सैलो वाटर बैंक्स होता है। Y constitute the open water zone up to which light can penetrate and is called profundal zone. इसको अभी क्या बोले थे, वाई वाला जो होता है वो होता है हमारा लिम्नेटिक जोन, वाई जो है प्रोफंडल जोन नहीं होता है, ठीक है। तो इसमें हमको क्या बताना है, करेक्ट स्टेटमेंट ही बताना है। तो सबसे पहले तो ये तो स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गया, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, या तो फोटिक जोन बोलेंगे या फिर हम लोग इसको बोलते हैं लिम्नेटिक जोन। क्या बोलते हैं, लिम्नेटिक, लिम्नेटिक जोन बोलते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया, तो ये क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया। उसके बाद देखो Z constitute deep water zone where the light can not penetrate and is called limnetic zone. तो ये, ये क्या हो गया, स्टेटमेंट सही दिया हुआ है लेकिन यहाँ पे नाम क्या है, गलत दिया हुआ है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्रोफंडल हो जाएगा। तो ये भी इनकरेक्ट, यानी कि आंसर कौन सा करेक्ट हो गया, सिर्फ और सिर्फ ए वाला करेक्ट हो गया, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी में देखो यहाँ पे है, many animals use the diurnal seasonal and seasonal variation in light intensity and photo period to time their. मतलब हमें बोला जा रहा है कि मेनी एनिमल जो होता है वो ड्यूरनल और सीजनल वेरिएशंस को, सीजनल वेरिएशन के लाइट के इंटेंसिटी को, फोटो पीरियड को डिफाइन करने के लिए यूज करता है। वो uh, किस चीज़ को मैं रेगुलेट करने के लिए यूज करता है, सबसे पहले माइग्रेशन को, फिर रिप्रोडक्टिव एक्टिविटीज़ को सप्रेस या फिर उसको कैसे मेंटेन करना है उस चीज़ को, फिर उसका क्या सस्पेंशन हाइबरनेशन में कब जाएगा, एस्टिवेशन में कब जाएगा, ये सब बताने के लिए, ये सब स्टडी करने, ये सब समझने के लिए क्या करता है, लाइट के इंटेंसिटी को वेरी कर, जो सीजनल वेरिएशन है उसको आ, उसको रीड करता है और उसके अकॉर्डिंग काम करता है। तो ये क्या हो जाएगा, इसका थर्टी का आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑल ऑफ दिस, ठीक है। तो ये चीज़ है। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, यहाँ क्या है, nature and properties of soil depends upon, मतलब किसी भी सॉइल का नेचर और प्रॉपर्टी किस चीज़ पे डिपेंड करेगा। तो देखो किसी भी सॉइल का नेचर और प्रॉपर्टी जो होता है वो उसके क्लाइमेट पे डिपेंड करता है कि वो जहाँ है वहाँ कैसा क्लाइमेट है, फिर किस वेदरिंग प्रोसेस से वो जो सॉइल है वो बना है, और वो उसका डेवलपमेंट ऑफ सॉइल किस कैसे हुआ है, ये तीनों चीज़ पे डिपेंड करता है। यानी थर्टी वन का आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑल ऑफ दिस, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, यहाँ पे क्या है, water holding capacity of soil depends on, मतलब किसी भी वाटर, किसी भी सॉइल का वाटर होल्डिंग कैपेसिटी जो होता है वो किस चीज़ पे डिपेंड करता है। सबसे पहले जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होगा वो डिपेंड करेगा कि सॉइल पार्टिकल जो सॉइल है वो कैसे एग्रीगेट है सॉइल पार्टिकल्स, उसका मतलब किसी भी सॉइल का सॉइल पार्टिकल जो है कैसे एग्रीगेट किया है उस चीज़ पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो ये हो गया। फिर दूसरा उसका कि पार्टिकल साइज़ क्या है, सॉइल का जो पार्टिकल साइज़ है वो क्या है, फिर उसका केमिकल कंपोजिशन क्या है उस चीज़ पे डिपेंड करेगा, यानी कि तीनों चीज़ पे डिपेंड करता है। यानी थर्टी टू का आंसर क्या आ जाएगा, डी ऑल ऑफ दिस, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया।
फिर उसके बाद आ जाता है हमारा next question, question number 33। यहाँ पे क्या है, which of the following statement is incorrect, मतलब इन सब में से कौन सा स्टेटमेंट जो है इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे स्टडी करते हैं। सबसे पहला statement, the flora of a place determined by the availability of water, बिल्कुल सही है। जब वहाँ पे कैसा वाटर है उसी पे डिपेंड करेगा कि उस एरिया का फ्लोरा कैसा डेवलप हो रहा है। The availability of light on land is closely linked with that of the that of the temperature in since sun is the source of, uh, source for both, बिल्कुल सही है। टेम्परेचर और लाइट दोनों जो होता है सोर्स होता है, उसका सोर्स कौन होता है, सन होता है, और ये दोनों क्लोजली लिंक्ड होता है, ठीक है। तो ये चीज़ है। To, topography does not affect biodiversity, नहीं, टोपोग्राफी बहुत ज़्यादा डिफेंड, ये क्या करता है, अफेक्ट करता है किसी भी बायोडाइवर्सिटी को, ठीक है। जैसे टोपोग्राफी हमारा क्या बता रहा है, फिजिकल फीचर्स बताता है किसी भी प्लेस का कि वहाँ हिल है, प्लेन है, कैसा स्लोप है, कैसा रॉक्स है, ये सब चीज़ बताता है। तो ये सब बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है किसी भी, अ, किसी भी बायोडाइवर्सिटी को। तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गया, यानी कि 33 का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 34 में, ठीक है। देखो क्वेश्चन नंबर 34 क्या है, read the following statement and select the correct ones. यहाँ पे इन सारे स्टेटमेंट्स को पढ़ना है और हमको करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या है, सबसे पहला स्टेटमेंट, हाँ क्या करना है, इन सारे स्टेटमेंट को पढ़ना है और हमको इन सारे ऑप्शन से सेलेक्ट करना है कि कौन सा ऑप्शन जो होगा वो सही होगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे है all, all the colour components of the visual spectrum are visual for marine plants living in different, नहीं यहाँ पे नहीं होता है। यहाँ पे जनरली क्या होता है, ब्लू लाइट और ग्रीन लाइट ही पहुँचता है, ठीक है। तो ये तो इनकरेक्ट हो गया। Many herbs and shrubs in rain forest adapt to photosynthesize optimal under low light condition, ये बिल्कुल सही है। जो रेन फॉरेस्ट है वहाँ पे टेम्प वहाँ पे प्लांट जो होता है वो बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा लेंथ का होता है, जिस कारण से क्या होता है वो ऊपर जाके ढक लेता है तो सनलाइट बहुत कम पहुँच पाता है अर्थ, ज़मीन पे, जिस कारण से ये वहाँ का हर्ब्स और श्रब जो हो जाता है एडेप्ट कर लेता है अपने आप को लो लाइट इंटेंसिटी में फोटोसिंथेसाइज करने के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। फिर उसके बाद क्या है, gradual increase in average global temperature will affect the distribution distributional range of some species, बिल्कुल सही है। तो ये भी स्टेटमेंट करेक्ट हो गया। उसके बाद क्या है, the quality of soil does not depends upon the weathering process, नहीं वेदरिंग प्रोसेस पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। तो यहाँ पे कौन कौन सा सही हो गया, 2 और 3। तो 34 का आंसर क्या आ जाएगा, सी, 2 एंड 3 ओनली, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, given figure represent the soil profile showing different layers. ये सॉइल प्रोफाइल को रिप्रेजेंट कर रहा है डिफरेंट लेयर्स को। अब हमको बताना है which of the following, which of the following statement regarding the soil profile are not true, मतलब कौन सा स्टेटमेंट जो है वो ट्रू नहीं है। देखो सबसे पहले क्या है, ऑर्गेनिक हॉरिजॉन, फिर ट्रॉपिकल ट्रॉप ट्रोपोसोल, टॉप सॉइल, फिर सब सॉइल, फिर पेरेंट रॉक, ठीक है। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे क्या है, maximum roots of the plants are found in horizon A, मतलब हमें बोला गया है कि मैक्सिमम रूट्स जो होता है वो होरिजन ए में पाया जाता है, ठीक है। और हमको यहाँ पे बताना क्या है, नॉट ट्रू, यानी कि ट्रू नहीं होना चाहिए। तो ये बिल्कुल सही है, मैक्सिमम रूट जो होता है ए, ए में पाया जाता है, ठीक है। फिर क्या है, maximum nutrients are present in horizon B, नहीं मैक्सिमम जो न्यूट्रिएंट्स होता है होरिजन बी में नहीं पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद देखो horizon B contains partially weathering rocks, बिल्कुल सही है। यहाँ पे क्या होता है, पार्शियली वेदरिंग रॉक्स होता है, यहाँ पे वेदरिंग रॉक्स होता है, ठीक है। फिर क्या है, horizon C contains roots of the plants and mineral salt, नहीं होरिजन सी में कोई भी रूट नहीं पहुंच पाता है कोई भी प्लांट्स का, और यहाँ पे कोई भी मिनरल सॉल्ट्स नहीं होता है, यानी कि ये भी क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया, यानी कि नॉट ट्रू हो गया, यानी कि कौन कौन सा नॉट ट्रू हो गया, टू एंड फोर, तो कहाँ है, सी में है, यानी कि थर्टी फाइव का आंसर क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। देखो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स हमें क्या बोल रहा है, an animal that can survive at ten degree Celsius and forty degree Celsius both can be placed under the category. मतलब हमें बोला गया है कि कोई एक एनिमल है जो कि ग्रो कर रहा, सर्वाइव कर सकता है टेन डिग्री सेल्सियस पे भी और फोर्टी डिग्री सेल्सियस पे भी, तो इसको हम लोग किस कैटेगरी में रखेंगे, तो इसको हम लोग रखते हैं रेगुलेटर्स में, क्योंकि देखो वो अपना बॉडी का इन्वायरमेंट क्या कर रहा है, रेगुलेट कर ले रहा है टेन डिग्री सेल्सियस में भी फोर्टी डिग्री सेल्सियस में भी, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, रेगुलेटर्स, यानी कि थर्टी सिक्स का आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है। तो कोई दिक्कत बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ठीक है, ये चीज़ हो गया। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, given graph represent the response of organisms to various abiotic factors on which select on the basis select the correct option for one two three. देखो ये ऑर्गेनिजम्स का रिस्पॉन्स बता रहा है ऑर्गेनिज्म का वेरियस एबायोटिक फैक्टर्स से, तो इन तीनों का हमको नेमिंग करना है। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे क्या है, एक्सटर्नल लेवल है और इंटरनल लेवल है, एक्सटर्नल लेवल और internal level. External level change हो रहा है तो इंटरनल लेवल भी चेंज हो रहा है, यानी कि ये अपने बॉडी को कंफर्म कर रहा है कि हम एक्सटर्नल वेरिएशन के साथ साथ इंटरनल भी वेरिएशन कर रहा है। तो ये क्या हो जाएगा, कॉन्फर्मर्स हो जाएगा, क्या हो जाएगा, कॉन्फर्मर्स हो जाएगा, ठीक है। ये क्या कर रहा है, इंटरनल लेवल मेंटेन कर रहा है इन्वायरमेंटल लेवल चेंज होने, एक्सटर्नल लेवल चेंज होने से भी, तो ये क्या हो जाएगा, रेगुलेटर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, रेगुलेटर्स हो जाएगा, ठीक है। और ये तीसरा जो होता है ये होता है पार्शियल रेगुलेटर्स, क्या होता है, पार्शियल रेगुलेटर्स होता है, पार्शियल रेगुलेटर्स, ठीक है, यानी कि वन हो गया कन्फर्मर्स, ठीक है, दूसरा रेगुलेटर एंड तीसरा पार्शियल रेगुलेटर, ठीक है, थर्टी सेवन का ए हो गया, ठीक। अब आ जाता है हमारा next question, question number thirty eight में। यहाँ है given the given graph represents how three different living organism X Y Z cope with the external environmental condition, study the graph and select the correct option regarding the X Y Z, ठीक है। अब हमको इसमें बताना है कि एक्स वाई जेड में कौन सा जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हमारा क्या है, जो यहाँ पे करेक्ट क्या है, सबसे पहले एक्स जो है वो क्या है, एक्स जो है वो है हमारा कन्फर्मर, क्या है, कन्फर्मर है, ठीक है। जब कन्फर्मर है तो कन्फर्मर का एग्जाम्पल जो हो जाता है वो आ, क्या हो जाता है, कन्फर्मर का एग्जाम्पल जो हो जाता है वो हो जाता है हमारा एस्ट्रेसिस हो जाता है, और भी बहुत सारा होता है। तो आ, ये तो आ, यहाँ पे क्या बोल रहा है, एक्स कुड बी मैमल, हाँ एक्स जो होता है मैमल हो सकता है, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो ये हो गया। और हमसे क्या बोला गया है, करेक्ट ऑप्शन ही सेलेक्ट करने बोला गया, तो बिल्कुल सही है। थर्टी एट का आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है। और इसका X could be a mammal हो सकता है, ठीक है। फिर जेड ह्यूमन नहीं होगा, Y could be a frog नहीं, और Y could be a bird, Y could be a bird हो सकता है या नहीं हो सकता है, वाई जो हो सकता है बर्ड, इसमें पूछा क्या गया गया, select the correct option regarding X Y Z, X Y Z के रिगार्डिंग करेक्ट ऑप्शन हमको सेलेक्ट करना है। तो देखो यहाँ पे क्या है थर्टी, यहाँ पे क्या है, ये बिल्कुल गलत है। यहाँ पे देखो सबसे पहले ये वाई, वाई क्या होता है, रेगुलेटर्स होता है। तो रेगुलेटर्स में एग्जाम्पल क्या आता है, मैमल्स एंड एंड बर्ड्स, क्या आता है, मैमल्स एंड बर्ड्स आता है, ठीक है। इसमें एस्टीरियसिस वगैरह आ जाता है। तो देखो वा एक्स तो मैमल नहीं होगा, ठीक है। फिर वाई जो है बर्ड्स हो सकता है, और जेड जो हो सकता है ह्यूमन नहीं हो सकता है, और वाई फ्रॉग नहीं हो सकता है। यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, थर्टी एट का आंसर जो हो जाएगा वो बी हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ है, यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन में गलती हो गया था, क्वेश्चन पढ़ने में दिक्कत हो गया था, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब आते हैं हमारे next question, question number thirty nine में। देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में क्या है, organism that can maintain a constant internal temperature is called. मतलब बताना हमको कि कोई एनिमल अगर कांस्टेंट इंटरनल टेम्परेचर मेंटेन करता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं होम्योथर्मिक। क्या बोलते हैं, होम्योथर्मिक। यानी कि थर्टी नाइन का आंसर क्या हो जाएगा, ए, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी में। यहाँ क्या है, when we are in a hot room we sweat profusely, ठीक है, it is a dash means of maintaining homeostasis. मतलब हमें बताना है कि अगर हम लोग हॉट रूम में हैं तो वहाँ पे क्या होता है, हम लोग बहुत ज़्यादा स्वेटिंग करते हैं, तो स्वेटिंग से क्या होता है, बॉडी में हेमोस्टेसिस मेंटेन होता है, यानी कि टेम्परेचर मेंटेन होता है। तो ये जो टेम्परेचर मेंटेन करने का मेथड जो है ये कौन सा, कौन सा मीन्स है, तो ये जो है ये है हमारा physiological means of maintaining the temperature. कौन सा, फिजियोलॉजिकल, ठीक है, तो आंसर कहाँ हो जाएगा, 40 का आंसर जो हो जाएगा वो बी हो जाएगा। ठीक है, तो ये था। तो इस वीडियो में मैंने आपको क्या बोला था कि क्वेश्चन नंबर 1 से लेके 40 तक को सॉल्व करवाऊंगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे 41 से लेके 80 तक, और फिर, अ, उसके अगले वीडियो 81 से लेके 125। तो टोटल इस चैप्टर कितने वीडियोज़ आ जाएंगे, 3 वीडियोज़ आ जाएंगे। तो ये हो जाएगा। तो बस इस वीडियो में मुझे इतना ही बताना था। आई होप आपको ये सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आ, कोशिश करना आप, आ, अच्छे से इन क्वेश्चन को सॉल्व करो और समझो, क्योंकि NCERT Fingertips जो होता है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है NEET के एग्ज़ाम में। NEET में बहुत सारा क्वेश्चन जो होता है इससे डायरेक्टली आएगा, क्योंकि NEET में जो होता है आप तो पूरा कंप्लीटली फॉलो किया जाता है NCERT को ही। तो NCERT अगर आप अच्छे से पढ़े रहोगे, NCERT का क्वेश्चन है लाइन वाइज लाइन से क्वेश्चन इसमें दिया रहता है, अगर सारे क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व किए रहोगे तो बहुत आसान हो जाएगा। ठीक है, तो बस यही सारी चीज़ें मुझे इस वीडियो में बताना था। आई होप आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। अगर आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गए हैं तो इस वीडियो को लाइक करना। अगर फिर भी आपको कोई दिक्कत होता है तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, वहाँ मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। और आपको कोई सजेशन भी होता है तो वो सजेशन भी दे सकते हो, मैं उसको अगले वीडियो से उसको इम्प्लीमेंट ज़रूर करूँगा। और क्या नया करना चाहिए उस पर भी सजेशन देना है तो वो भी आप दे सकते हो। ठीक है, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। और आप अगर हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.